नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Pitripaksha Mela पर Punpun Ghat halt पर रुकेगी आठ जोड़ी ट्रेनें। बीपीएससी सड़सठवीं मुख्य परीक्षा का आंसर की जारी। Manish Kashyap के कोर्ट जाने पर लगी पाबंदी, अब जेल से होगी पेशी। जमुई की बेटी जूही ने जयपुर कराटे चैंपियनशिप में जीता गोल्ड। नेपाल के बल्लेबाज कुशल मल्ला ने रोहित शर्मा का रिकॉर्ड तोड़ा। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Pitripaksha Mela पर Punpun Ghat halt पर रुकेगी आठ जोड़ी ट्रेनें। पूर्व मध्य रेलवे के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी Virendra Kumar के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार Pitripaksha मेले के दौरान श्रद्धालु यात्रियों की सुविधा को देखते हुए रेलवे की ओर से 28 सितंबर से 14 अक्टूबर तक Punpun Ghat halt पर आठ जोड़ी एक्सप्रेस ट्रेनों को दो दो मिनट का अस्थायी ठहराव दिया जाएगा। इसके साथ ही Gaya Dehri on Son passenger train Anugrah Narayan road और चिरैला पौथू के बीच स्थित अनुग्रह नारायण स्नान घाट पर रुकेगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जिन ट्रेनों का ठहराव Punpun Halt पर होने वाला है उसमें गाड़ी संख्या एक आठ छह दो पाँच और एक आठ छह दो छह Purnia court Hatia Purnia court express, गाड़ी संख्या एक आठ छह दो तीन और एक आठ छह दो चार इस्लामपुर हटिया इस्लामपुर एक्सप्रेस, गाड़ी संख्या एक तीन दो चार तीन या एक तीन दो चार चार Patna Bhabua road Patna intercity express, गाड़ी संख्या एक तीन तीन चार सात और एक तीन तीन चार आठ पटना बड़काकाना पटना पलामू एक्सप्रेस, गाड़ी संख्या एक तीन तीन चार नौ और एक तीन तीन पाँच शून्य सिंगरौली पटना सिंगरौली एक्सप्रेस, गाड़ी संख्या एक दो तीन छः पाँच और एक दो तीन छः छः पटना रांची पटना जनशताब्दी एक्सप्रेस, गाड़ी संख्या एक तीन तीन दो नौ और एक तीन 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 शून्य पटना धनबाद पटना गंगा दामोदर एक्सप्रेस और गाड़ी संख्या एक चार दो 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 तीन और एक चार दो दो चार राजगीर वाराणसी राजगीर बुद्ध पूर्णिमा एक्सप्रेस शामिल है। बीपीएससी सड़सठवीं मुख्य परीक्षा का आंसर की जारी। बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित बीपीएससी सड़सठवीं संयुक्त मुख्य लिखित परीक्षा में अगर आप भी भाग लिए थे और पास भी हुए हैं तो आयोग की ओर से आपके लिए इस परीक्षा को लेकर एक अहम नोटिस जारी किया गया है। दरअसल आयोग की ओर से इस परीक्षा के अमूल्यांकित उत्तर पुस्तिका जारी कर दिए गए हैं। ऐसे में आयोग की ओर से जानकारी देते हुए बताया गया है कि सड़सठवीं संयुक्त मुख्य लिखित प्रतियोगिता परीक्षा में सम्मिलित सभी अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि वे आयोग की website W W W dot online B P S C dot Bihar dot G O V dot in पर जाकर अपना रोल नंबर एवं रजिस्ट्रेशन नंबर प्रविष्ट करने के उपरांत अपने अमूल्यांकित उत्तर पुस्तिका दिनांक 27 सितंबर यानी कि आज से दिनांक 6 अक्टूबर 2023 तक डाउनलोड कर सकते हैं। बांका डिजिटल लाइब्रेरी के बोर्ड में अंग्रेजी देख भड़के नीतीश। आज बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा बांका में डिजिटल लाइब्रेरी का उद्घाटन किया गया। इस दौरान सीएम नीतीश लाइब्रेरी का बोर्ड देखते ही भड़क गए। दरअसल सीएम नीतीश के द्वारा बांका डिजिटल लाइब्रेरी के बोर्ड पर अंग्रेजी को देखकर भड़क गए। उन्होंने इस दौरान साफ लहजों में कहा कि आप लोग हिंदी का महत्व खो रहे हैं, हम लोग हिंदी में पढ़े हैं, इस बोर्ड को चेंज करवाइए। उन्होंने कहा कि कौन लिखा है उसको बुलाइए, आप यहाँ इंग्लिश में उद्घाटन करवा रहे हैं। बता दें कि इस दौरान सीएम नीतीश ने बांका डीएम की भी क्लास लगाई। वहीं उन्होंने तुरंत इंग्लिश में लिखे बोर्ड को बदलवाने का निर्देश दिया।
Manish Kashyap के कोर्ट जाने पर लगी पाबंदी, अब जेल से होगी पेशी। पिछले दिनों Manish Kashyap के द्वारा सिविल कोर्ट में पेशी होने के बाद मीडिया से बातचीत करते हुए टिप्पणी देते हुए कहा गया था कि वो किसी चारा चोर के बेटे नहीं हैं जो डर जाएंगे। इस तरह के उनके बयान को लेकर अब पुलिस प्रशासन हरकत में आ गई है। अब उन्हें पेशी के लिए कोर्ट ले जाने पर पाबंदी लगा दी गई है, यानी कि अब उनकी पेशी कोर्ट में बेऊर जेल से ही वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से होगी। इस बारे में पटना एसएसपी राजीव मिश्रा के द्वारा बेऊर जेल के अधीक्षक को पत्र लिखा गया है और उसमें जेल प्रशासन से कहा गया है कि जब तक Manish Kashyap को कोर्ट में सशरीर पेश होने की जरूरत न पड़े तब तक उसकी पेशी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ही जेल से की जाए, उसे पेशी के लिए कोर्ट न ले जाया जाए। पुलिस कर्मियों की 8 अक्टूबर तक सामान्य छुट्टियां रहेंगी रद्द। बिहार पुलिस मुख्यालय के द्वारा 27 सितंबर से 8 अक्टूबर तक पुलिस कर्मियों की सामान्य छुट्टियों को रद्द कर दिया गया है, यानी कि अब पुलिसकर्मी 12 दिनों तक छुट्टी नहीं ले पाएंगे। हालांकि किसी विशेष परिस्थिति में उनको छुट्टी जरूर मिलेगी। बता दें कि मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार पुलिसकर्मियों की यह सामान्य छुट्टी बजरंग दल की राज्य स्तरीय यात्रा को लेकर की गई है। दरअसल छब्बीस सितंबर से बजरंग दल की राज्य स्तरीय यात्रा प्रस्तावित है, जो आठ अक्टूबर को बिहार की राजधानी पटना में संपन्न होगी। मालूम हो कि इस दौरान उनकी यह यात्रा बिहार के कई जिलों से होकर गुजरेगी। इसको देखते हुए एहतियातन बरतने के लिए पुलिसकर्मियों की छुट्टी को रद्द कर दिया गया है। हालांकि इस संबंध में पुलिस मुख्यालय कुछ भी बोलने से बचता दिख रहा है। जमुई की बेटी जूही ने जयपुर कराटे चैंपियनशिप में जीता गोल्ड। बिहार की जमुई की बेटी 10 वर्षीय जूही प्रजापति ने राजस्थान के जयपुर स्थित सवाई मानसिंह इंडोर स्टेडियम में आयोजित कराटे चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतकर न केवल जिले का बल्कि पूरे राज्य का नाम रोशन करने का काम किया है। बता दें कि इसमें देश भर के कुल 28 राज्यों के 3000 प्रतिभागियों ने भाग लिया था, जहां जूही ने सभी को पीछे छोड़ते हुए अपने नाम गोल्ड मेडल कर लिया। मालूम हो कि सिमुलतला थाना क्षेत्र अंतर्गत खुरंडा गाँव निवासी मंटू कुमार प्रजापति अपने बाल बच्चों के साथ जयपुर में रहकर मजदूरी करते हैं। जूही प्रजापति के इस उपलब्धि पर कोच निर्मल बोहरा के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि जूही में अपार संभावनाएं हैं, लिहाज हम लोग लगातार जूही को कड़ी मेहनत करा रहे हैं ताकि वह राज्य ही नहीं बल्कि पूरे भारत में अपना नाम रोशन करे। बैंकों को मिला स्कूलों की हाउसकीपिंग का खर्च उठाने का ऑफर प्रपोजल। बीते दिन मंगलवार को बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा राज्य के अस्सी हजार सरकारी स्कूलों में साफ सफाई सहित हाउसकीपिंग कार्यों पर आने वाले खर्च की जिम्मेदारी बैंकों को सौंपने के लिए इस मुद्दे पर बैंक के द्वारा लंबी चर्चा की गई और प्रस्ताव दिया गया कि राज्य के सरकारी स्कूलों में सालाना 400 से 500 करोड़ रुपए के बीच अनुमानित खर्च आएगा। शिक्षा विभाग का कहना है कि अगर इतनी ही राशि कोई बैंक हमें अपने सीएसआर फंड से दे दे तो हम विभाग के विभिन्न बैंक खातों को एक ही बैंक में समाहित कर सकते हैं। उन्होंने बताया कि वर्तमान में विभिन्न बैंकों में कई मदों में विभाग के करीब 50 से इक्यावन करोड़ रुपए जमा है। मालूम हो कि इस बैठक में बैंक के अफसरों के द्वारा सकारात्मक रुख दिखाया गया है। वहीं विभाग की ओर से बैंकों को अपने अपने प्रपोजल शनिवार तक विभाग को सौंपने को कहा गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बीते दिन हुई यह बैठक बिहार मध्याह्न भोजन निदेशक मिथिलेश मिश्र और माध्यमिक निदेशक कन्हैया प्रसाद श्रीवास्तव के मौजूदगी में हुई।
पश्चिम चंपारण में विदेशी शराब की खेप बरामद। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जीतोड़ कोशिश की जा रही, लेकिन इसके बावजूद भी इसका कोई खास असर देखने को नहीं मिल रहा। बता दें कि ताजा मामला पश्चिम चंपारण के धनहा पुलिस के द्वारा गुप्त सूचना के आधार पर यूपी सीमा पर डीही बिंटोली मार्ग पर लावारिस हालत में सड़क किनारे पड़ी कार से कुल 108 लीटर विदेशी शराब की खेप बरामद की गई है, जिसका रजिस्ट्रेशन नंबर बी आर शून्य एक बी के दो तीन चार पाँच है और जब्त कार एक्स यू वी पाँच सौ महिंद्रा की बताई गई है। फिलहाल रजिस्ट्रेशन नंबर की मदद से वाहन मालिक का पता किया जा रहा। बता दें कि इस बात की जानकारी यूपी सीमा पर तैनात धनहा थानाध्यक्ष सह इंस्पेक्टर अजय कुमार के द्वारा दी गई है। जू में दिखेंगे सारस व कई वन्य प्राणी। बहुत जल्द ही आपको बिहार की राजधानी पटना में स्थित संजय जैविक उद्यान में कई अन्य तरह के वन्य प्राणी देखने को मिलने वाले हैं। दरअसल बहुत जल्द ही संजय गांधी जैविक उद्यान में रंग बिरंगे सारस, धारीदार भेड़िया, व्हाइट पीफाउल जो कि एक मोर की प्रजाति होती है, इसके अलावा ग्रेट व्हाइट पेलिकन, भारतीय भेड़िया व अन्य वन्य प्राणियों को लाया जाने वाला है। बता दें कि इन वन्य प्राणियों को संजय जैविक उद्यान में पशु अदला बदली कार्यक्रम के तहत लाया जाएगा। मालूम हो कि इसके लिए पटना जू व लखनऊ के नवाब वाजिद अली पार्क की बातचीत चल रही है। इसको लेकर प्रस्ताव तैयार कर लिया गया है। वहीं अगर दोनों जू के बीच सहमति बन जाती है तो उसके बाद विभाग की ओर से अनुमति ली जाएगी और फिर इसके बाद सेंट्रल जू अथॉरिटी की अनुमति ली जाएगी। बीपीएससी ने जारी किया बत्तीसवीं न्यायिक सेवा परीक्षा का रिजल्ट। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जिन्होंने बीपीएससी बत्तीसवीं न्यायिक सेवा परीक्षा में भाग लिया था तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा बीपीएससी बत्तीसवीं न्यायिक सेवा परीक्षा 2023 का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। ऐसे में इस परीक्षा में कुल एक हजार छह सौ पचहत्तर अभ्यर्थी सफल घोषित हुए हैं। वहीं इस परीक्षा में कुल सत्रह हजार आठ सौ उन्नीस परीक्षार्थी उपस्थित हुए थे। जो परीक्षार्थी अपना रिजल्ट देखना चाहते हैं वह बीपीएससी की आधिकारिक website B P S C dot B I H dot N I C dot in पर जाकर जारी रिजल्ट में देख सकते हैं। मालूम हो कि इस प्रारंभिक परीक्षा के जरिए कुल एक सौ पचपन रिक्त पदों पर योग्य अभ्यर्थियों का चयन किया जाएगा। पूर्व एमएलसी रणवीर नंदन ने जेडीयू से दिया इस्तीफा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के करीबी कहे जाने वाले पूर्व विधान पार्षद रणवीर नंदन के द्वारा जेडीयू से इस्तीफा दे दिया गया है। बता दें कि उन्होंने अपना इस्तीफा पत्र पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह को भेजा है। हालांकि इस पत्र में उन्होंने यह जानकारी नहीं दी है कि वह जेडीयू से इस्तीफा क्यों दे रहे हैं। बता दें कि इस इस्तीफा पत्र में उन्होंने बस एक लाइन लिखी है। उन्होंने लिखा है कि मैं पार्टी की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा देता हूँ। इस्तीफे की कॉपी नीतीश कुमार को भी भेजा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि दो दिन पहले नीतीश कुमार के द्वारा आयोजित की गई पार्टी के प्रकोष्ठों और प्रदेश प्रवक्ताओं के साथ बैठक में रणवीर नंदन शामिल नहीं हुए थे।
साइकिल से 15 राज्यों की यात्रा कर दो दोस्त पहुंचे बिहार, मंत्री तेज प्रताप को लेकर कहा ये। पर्यावरण बचाने की मुहिम को लेकर राजस्थान से दो दोस्त दिलीप और विनोद साइकिल से 15 राज्यों की यात्रा कर बिहार की राजधानी पटना पहुंच गए हैं। बता दें कि उन्होंने अपने इस यात्रा की शुरुआत 11 मार्च से की थी। वहीं इस यात्रा के दौरान वे जहां भी रुकते हैं वहां पेड़ लगाते हैं। दरअसल उनका उद्देश्य पौधा लगाओ पेड़ बचाओ है। वहीं जब यह दोनों दोस्त पटना पहुंचे तो उन्होंने मंत्री तेज प्रताप यादव की तारीफ की। उन्होंने कहा कि वह बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और लोगों को अच्छा संदेश भी दे रहे हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि दोनों दोस्त अपनी यात्रा के दौरान अब तक सात हजार नौ सौ बासठ पौधे लगा चुके हैं। वहीं बिहार में आने के बाद इन्होंने अब तक तेरह पौधे लगाए हैं। ये जहां भी जाते हैं वहां की नर्सरी से पौधे खरीदते हैं और पब्लिक से कॉर्पोरेट करके पौधे लगाते हैं और उन्हें हैंडओवर करके जाते हैं। वे वहां के लोगों को पेड़ की देखभाल की जिम्मेदारी देकर जाते हैं और समय समय पर उनसे कॉन्टैक्ट करके पेड़ के बारे में जानकारी भी लेते हैं। उपेंद्र कुशवाहा ने जेडीयू नेताओं को लेकर किया बड़ा दावा। राष्ट्रीय लोक जनता दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा के द्वारा एक बड़ा बयान देते हुए दावा किया गया है कि सुशील मोदी ने जो कहा है बिल्कुल ठीक नहीं है। नीतीश की एनडीए में वापसी का मामला बीजेपी का अंदरूनी मामला है, इस पर मैं कोई टिप्पणी नहीं कर सकता हूं। लेकिन जेडीयू के अंदर की स्थिति के बारे में जो भी सुशील मोदी ने कहा है कि वो बिल्कुल ठीक कहा है। बिल्कुल कहा है कि जेडीयू के सभी लोग किसी न किसी के संपर्क में हैं। एक बार में टूट हो ना हो, टुकड़ा टुकड़ा में हो, लेकिन टूट निश्चित है। उन्होंने कहा कि कुछ लोग जेडीयू के मेरे संपर्क में भी है। सभी को मालूम है कि जेडीयू अब लगभग समाप्त हो चुकी है। जेडीयू की नैया में सवार होकर चुनाव की वैतरणी पार करना अब संभव नहीं है, इसलिए सबने अपना अपना कनेक्शन लगा रखा है। राजद एमएलसी सुनील सिंह ने प्यार वाली तस्वीर पर इशारों ही इशारों में उड़ाया मजाक। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के बेहद करीब माने जाने वाले राजद एमएलसी सुनील सिंह इन दिनों अपने सोशल मीडिया पोस्ट को लेकर खूब सुर्खियों में बने रहते हैं। मालूम हो कि उनके द्वारा किए गए सभी पोस्ट पर बिहार की राजनीति पर कटाक्ष किया जाता है। एक बार फिर से उन्होंने कुछ ऐसा ही एक पोस्ट किया है जिसमें उन्होंने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के अलावा मंत्री अशोक चौधरी को भी इशारों ही इशारों में अपने लपेटे में लेने का काम किया है। दरअसल इस पोस्ट में सुनील सिंह के द्वारा किसी का नाम लिए बिना कहा गया है कि उन्होंने लिखा है कि थोड़े ही न राधे कृष्ण जी का रस सिर्फ मथुरा और वृंदावन में ही देख सकते हैं, यह यदा कदा पटना के सड़कों पर भी देखने को मिल सकता है। मालूम हो कि कुछ दिन पहले नीतीश कुमार ने मीडिया के सामने अशोक चौधरी को गले लगाते हुए कहा था कि हम इनसे बहुत ही प्रेम करते हैं। नेपाल के बल्लेबाज कुशल मल्ला ने रोहित शर्मा का रिकॉर्ड तोड़ा। एशियाई खेल 2023 हांगझो के चौथे दिन नेपाल पुरुष क्रिकेट टीम और मंगोलिया के बीच हुए मैच में मंगोलिया ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया। वहीं बीते दिन हुए इस मैच में नेपाल के खिलाड़ी कुशल मल्ला के द्वारा सबसे तेज अर्धशतक लगाया गया है। बता दें कि उन्होंने चौंतीस गेंदों में अपना शतक पूरा किया। वहीं 50 गेंदों में उन्होंने आठ चौके और बारह छक्के लगाकर एक रन की पारी खेली। इसी के साथ उन्होंने डेविड मिलर और रोहित शर्मा का बड़ा रिकॉर्ड अपने नाम किया है। बता दें कि इससे पहले रोहित शर्मा के द्वारा 35 गेंद में सबसे तेज अर्धशतक जड़ा गया था। अगर मैच की पारी की बात करें तो नेपाल ने टी ट्वेंटी I cricket में सबसे बड़ा स्कोर जड़ा है। नेपाल ने तीन विकेट गंवाकर तीन सौ चौदह रन का विशाल स्कोर खड़ा किया है। इससे पहले टी ट्वेंटी I का सबसे बड़ा स्कोर अफगानिस्तान टीम के नाम था, जिन्होंने दो हज़ार उन्नीस में आयरलैंड के खिलाफ दो सौ अठहत्तर रन का टोटल बनाया था। और इसके अलावा नेपाल टी ट्वेंटी में तीन सौ रन का आंकड़ा पार करने वाली पहली क्रिकेट टीम भी बन गई है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है सुशील कुमार मोदी, गोनर शर्मा, कपिल देव शाह, रंजीत रंजीत मिश्रा, गोलू यादव, अमित कुमार, नुन्नू गोलू कुमार, बाबूलाल मरांडी, मोहम्मद फहीम, रविशंकर, शुभम कुमार, मोहम्मद नवाज शरीफ, मोहम्मद शकीर हुसैन, इंद्रदेव कुमार, उमेश ऋषिदेव। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार आज के समय में हिंदी और अंग्रेजी भाषा में से किस भाषा को ज्यादा महत्व देना चाहिए? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हो तो पेज को फॉलो करना न भूलें। धन्यवाद।